Hello friends, welcome to CraftLas. आज हम जन्माष्टमी के लिए झूला बनाने वाले हैं कान्हा जी को बिठाने के लिए। तो जिसके लिए मैंने एल्यूमिनियम फॉइल के रोल लिए हैं, मेटालिक शीट ली है और कुछ कलरफुल टेप्स ली हैं। तो चलिए झूला बनाना शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले जो हमारे फॉइल रोल्स हैं हम उन्हें कवर करेंगे इस एल्यूमिनियम इस मेटालिक रोल शीट से। ये आपको बहुत ज़्यादा आसानी से क्राफ्ट शॉप पे मिल जाती है, टेन रुपीज़ की शीट होती है। ये दोनों रोल मैंने कवर कर लिए हैं। अब मैं इसे कलरफुल टेप से डेकोरेट करूँगी। यहाँ पर मैंने ब्लू और ग्रीन कलर की टेप ली है। आपको जो भी अवेलेबल हो इस टाइम पर, क्योंकि लॉकडाउन है तो बहुत कम चीज़ें मिल रही हैं। मुझसे बोला गया था कि जो घर पे रखे हुए सामान से हम चीज़ें बना सकें, मैं वो चीज़ सिखाऊँ आपको। तो ये सब चीज़ें आपको घर पे मिल जाएंगी, आपको कुछ भी लेने मार्केट नहीं जाना पड़ेगा। तो देखिए ये हमने टेप लगा दी है और इसी तरह से मैंने ग्रीन टेप भी लगा दी और दोनों कवर कर लिए हैं। अब मैंने लिया एक मिठाई का डिब्बा जो सबके घरों में मिल जाता है और यहाँ पर मैं दो होल करूँगी ये दोनों रोल्स डालने के लिए। और अगर आपके पास कोई इस तरह का कार्डबोर्ड नहीं है तो आप फ़्लिपकार्ट, अमेज़ॉन या फिर इस तरह के कोई बॉक्सेस आते हैं या फिर आप थर्माकोल या कोई सीधा सा कार्डबोर्ड भी ले सकते हैं। देखिए कटर की हेल्प से मैंने यहाँ पर दो सर्कल कट आउट कर लिए हैं। बहुत इजी है ये झूला बनाना और इसमें आप अपने तीन नंबर तक के कान्हा जी को बिठा सकते हैं और थोड़ा और इसको स्ट्रॉन्ग बनाएंगे तो आपके ज़्यादा हैवी कान्हा जी भी इस पर बैठ पाएंगे। देखिए ये दो मैंने निकाल लिया और ये दोनों हमारी रोल्स इसमें फिट आ रहे हैं। तो चलिए अब इसको कवर कर लेते हैं हम मेटालिक शीट से। यहाँ पर मेरी दो मेटालिक शीट से पूरा का पूरा काम हो गया है और मेरे को थोड़ी सी एक्स्ट्रा भी बच गई है मेरे लिए। तो आपके ट्वेंटी रुपीज़ की शीट लगेगी इसमें। और अगर आपके पास एल्यूमिनियम फॉइल के रोल नहीं है तो आप कोई बैम्बू स्टिक्स का यूज़ कर सकते हैं या फिर अगर आपके पेड़ पे कोई टहनी लगी है तो आप उसका यूज़ भी कर सकते हैं। तो उसके लिए होल आप बस थोड़े छोटे रखिएगा और बाकी आप अपनी क्रिएटिविटी से बहुत अच्छा झूला घर पे ही बना सकते हैं। घर पे रखे दुपट्टों का यूज़ कर सकते हैं, घर पे अगर कोई नेट का पीस पड़ा है आप उसका यूज़ कर सकते हैं। इस तरह से आपने पूरा इस बॉक्स को कवर करना है। देखिए इस तरह से मैं यहाँ पर फेवी बॉन्ड का यूज़ कर रही हूँ। ये आपको हार्डवेयर शॉप से मिल जाती है बहुत ही आसानी से। देखिए इस तरह से, और ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग ग्लू है, आपकी चीज़ बिल्कुल कहीं पे भी नहीं जाती और बहुत अच्छी तरह से सब कुछ पेस्टिंग हो जाती है। तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। जिन लोगों के पास ग्लू गन नहीं है वो इसे बहुत अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। और पेपर को पेस्ट करने के लिए तो हम फेविकॉल का यूज़ भी कर सकते हैं, तो आप वो भी यूज़ करें। हमें इसे पूरा कवर करना है गोल्डन शीट से। ये आपको मार्केट में डिफरेंट कलर्स में मिल जाते हैं, पिंक, रेड, ग्रीन, ब्लू। तो मैंने यहाँ पर गोल्डन लिया है और अब मैं बेस को थोड़ा सा डेकोरेट करने वाली हूँ इसी टेप से। देखिए इस तरह की टेप आपने आगे पीछे और ब्लू कलर की लगाई है मैंने और साइड्स में मैं लगाऊंगी ग्रीन कलर की टेप।
तो चलिए ये मैंने ग्रीन कलर की टेप ले ली है और इसे भी मैं लगा दूँगी। इस तरह से आपने देखा, हमने बहुत ही कम स्टेप्स इसमें इसमें लगाएँगे। अगर आपके पास कुछ फ्लावर्स हैं, आप उनको पहले से रेडी करके रखें ताकि हम डेकोरेशन में उनके लिए यूज़ कर सकें। हाथ से बने हुए पेपर फ्लावर्स आप इसमें यूज़ कर सकते हैं और अपने कान्हा जी के लिए बहुत ही प्यारा झूला बना सकते हैं। देखिए, ये हो गया हमारा बिल्कुल पैकिंग की तरह जैसे हम पैकिंग करते हैं और दोनों रॉड्स भी हम लगा देते हैं यहाँ पे रोल्स, पेपर रोल्स। चलिए अब हम बना लेते हैं गद्दी कान्हा जी के लिए। तो उसके लिए मैंने एक टॉफ़ी का पुराना डिब्बा लिया है और उसी को मैं कट करने वाली हूँ यहाँ पर और गद्दी बनाएँगे इसमें कान्हा जी के लिए बैठने के लिए। आप इसके नीचे एक और एक्स्ट्रा कवर लगा दें जिससे कि ये स्ट्रॉन्ग हो जाए। जितनी मुझे चाहिए सिर्फ मैं उतनी ही गद्दी कट कर रही हूँ। और इस झूले को हैंग करने के लिए मैं नेट का यूज़ करूँगी ताकि हमें इस गद्दी में होल ना करने पड़े बिल्कुल भी। और इसे भी मेटालिक शीट से कवर कर लेते हैं। मेरी सीट भी बन गई है कान्हा जी को बिठाने के लिए आसन। और ये मैंने एक पतला सा बैम्बो स्टिक ली है जिसके ऊपर मैं लगा रही हूँ मेटालिक शीट। तो हमने यहाँ पर दो पीस लिए हैं मेटालिक शीट के और हमारा सारा काम इसमें हो गया है। ये हमारी बैम्बो की एक बहुत ही अच्छी सी स्टिक थी, जैसे आप टेर पेड़ की कोई टहनी भी ले सकते हैं। मैंने आपको पहले भी बताया था, उस तरह की मजबूत स्टिक है। और अब आप इस पर टेप लगा दीजिए इस तरह से। और ये हमारी थोड़ी बहुत डेकोरेशन पूरी हो गई है। झूले के लिए आप पीकॉक बना सकते हैं और फ्लावर्स से तो हम सजाएंगे ही इसे, और कुछ हम लटकन वगैरह भी लगाएंगे इस पर। देखिए ये, और वही फेविबॉन्ड की हेल्प से मैं इस स्टिक को इस पर पेस्ट कर दूँगी। और ये बिल्कुल नहीं हिलती क्योंकि फेविबॉन्ड एक मजबूत ग्लू है। तो इस तरह से आप अपने कान्हा जी के लिए भी झूला तैयार कर सकते हैं। ये बेस रेडी हो गया है डेकोरेशन के लिए। जो भी आपके साथ पास सामान हो आप उसे यूज़ कर सकते हैं। ये मेरे पास पैकिंग की नेट का ही एक जो पैकिंग हमारे पास आती है उसी का नेट का पीस है और इसको मैंने थोड़ा फोल्ड कर दिया है। और एक जैसे घरों में लोग पालना बनाते हैं, घर थे पहले साड़ी से, हम उसी तरह का एक पालना बना रहे हैं। ये नीचे मैं इसके फेविबॉन्ड लगा देती हूँ ताकि हमारा जो नेट है वो इसके साथ बिल्कुल अच्छे से पेस्ट हो जाए। ये देखिए, और साइड्स पे भी मैं लगाऊंगी थोड़ी थोड़ी ग्लू, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी। ये देखिए, ये यहाँ लग गई और यहाँ भी। और साइड्स पे ग्लू लगाने के बाद अब मैं इसे पकड़ के हल्का सा थोड़ा सा और ऊपर मैं अपनी इस बैम्बू स्टिक के साथ इसको बांध दूंगी। और बांधने के बाद देखिए ये मजबूत भी हो गया है और ये कहीं पे भी नहीं जाएगा। और मेरे पास ये लेस है और इस तरह की लटकन है कुछ पैच वर्क के साथ। और ये देखिए मैंने अपना पूरा झूला डेकोरेट कर लिया है। मटकी रखी है जिसकी वीडियो मैं पहले ही डाल चुकी हूँ साइड्स पे। और ये भी मेरे पास एक पैकिंग का फ्लावर था जिसे मैंने यूज़ किया है, लेस और हमारी लटकन बहुत प्यारी सी है। तो इस तरह से आप डेकोरेट कर सकते हैं अपने कान्हा जी के लिए।